दूस्तू इस वीडियो में हम पूछांगे जीके का पांच बढ़ हिमायदार सवाल पर तेक सवाल के लिए मिलेगा सोचने के लिए पांच सखेंड तो वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब जरूर किजिएगा कि अच्छा जनकारी आपके पास में डाइरेट मिलती रह दोस्तो इसका सही अंसर है नाया खुन बनता है अत्री मजबूत होता है इसलिए दोस्तों पाला का साग जरूर खाना चाहिए आतों में नाया रेशा बनता है तो हमारी सरीर श्टांग और टाइट रहता है सुंदर बन करके हमेशा के लिए दोस्तों रहता है इसलिए जरू और जल्दी कीजिएगा अच्छा जनकरी हमें सापाने के लिए दोस्तों इसका सही अंसर है डार पीठ में दर्द होता है और गठिया पकर लेता है इसलिए दोस्तों आप लोगों से दोनों हाँ जोर करके रिक्वेस्ट एही कहूंगा कि आप लोग एक काम भूल करके भी ना करें दोस्तों इस सब चीज़ जो है खाने वाला चीज़ नहीं है दोस्तों इसलिए मचें सवाल नमपर तीन चिनी निम्बू पानी का सेवन कब करना चाहिए दोस्तों चिनी पानी निम्बू का सेवन कब करना चाहिए दोस्तो इसका साही अंसर है जब सरीर में गर्मी महसूस होने लगे तो चीनी पानी निम्बू का सेवन करना चाहिए जो लोग चीनी पानी निम्बू का सेवन करते हैं गर्मीयों के मौसम में उनकी सरीर सितल और ठांधा रहता है इसलिए दूस्तों चीनी पानी निंबू का सेमान अवस्ष गरे सवाल लमबर चार चोली का सबजी खाने से क्या नुक्सान होता है चोली हो जाता है जो ठंधा होता है उसको सबजी pouring गालक सार लिथ Had कि दोस्तों इससर बंपने स्यंसर चैनि कि चवली का सब्जी ठंधा होता है उसको नहीं खाना चाहिए उसमें ज्यादा मत्रह में लहसुन डाल करके खाना चाहिए कि सांस ना फूले सांस फूलने का कारण नहीं होता है कि सब्जी में जब हम लोग लहसुन कौम डालते हैं सवाल नमपर पांच अस्थामा वाले रोगियों को या सांस जीन को फूल रहे हैं उन रोगियों को कौन सा चीज नहीं खाना चाहिए दोस्तों आज हम भी ताथ से बताएंगे तो वीडियो के लाइक चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजेगा मेरे दोस्तों कि दूस्तों इसका सब्सक्राइब दाल मचली नहीं खाना चाहिए क्याव कि इस सब चीज जो है खाने से सांस फूल लगती है तो बात में चल करके भारी पर जाता है दोस्तों वीडियो पसंद आए तो लाइक शेर सब्सक्राइब अपने दोस्तों के पास में जरू कीजेगा